नमस्कार, जय हिंद, जय बिहार। मैं हूं आप सबका दोस्त वकील सह पत्रकार एस के पंकज। जब भी कोई वायरल मामला होता है या जब भी किसी लोकप्रिय व्यक्ति को कोर्ट में कानून के पास पहुंचना होता है तो लोग मुझसे मैसेज करके या कॉल करके जरूर सवाल पूछते हैं कि सर इस केस में क्या हुआ होगा, वकील साहब आप बताइए इस केस में क्या हुआ होगा। और उसके बाद आप तक वो कानूनी खबर पहुंचाने की कोशिश करता हूं जिस कानूनी खबर को जानने की इच्छा आपके दिल में होती है। इस बार सुपरस्टार पवन सिंह, भोजपुरी सिनेमा के नायक गायक सुपरस्टार पवन सिंह और उनकी पत्नी ज्योति सिंह का मामला कोर्ट में पहुंचा। लोगों ने जानना चाहा कि आखिर कोर्ट में हुआ क्या होगा। मैं आपको बता दूं कि ज्योति सिंह जो है वो maintenance petition family court Ara में पवन सिंह के खिलाफ दायर की हुई है। उन्होंने 498 ए सहित अन्य धाराओं में पवन सिंह के खिलाफ केस किया हुआ है, यानी घरेलू प्रताड़ना या प्रसव मतलब अनचाहा गर्भपात करने की धारा यानी 315 इत्यादि धाराओं में पवन सिंह पर उन्होंने केस किया है। जब 498 ए लगता है तो साधारण तौर पर 323, 24, 504 इत्यादि धाराएं भी लग जाती है, 341 भी कभी-कभी लग जाता है। तो इन धाराओं में ज्योति सिंह जो पवन सिंह की दूसरी पत्नी है, उन्होंने पवन सिंह पर केस किया। पवन सिंह आज उसी पेशी में न्यायालय पहुंचे और न्यायालय की जो माननीय एडिशनल जज श्वेता कुमारी मैडम ने पवन सिंह से पूछा कि पवन सिंह आप बताइए कि मेंटेनेंस कितना दे सकते हैं। तो ज्योति सिंह ने सबसे पहले तीन लाख रुपए, तीन लाख साढ़े तीन लाख रुपए के बीच में डिमांड रखा कि मुझे महीने में इतना देना होगा। और उन्होंने कहा कि मुझे पढ़ने में, पढ़ाई में मेरा खर्च होता है, रूम रेंट लगता है, पढ़ाई का जो हेवी खर्च है उसे पवन सिंह को देना होगा। उसके बाद पवन सिंह ने कहा कि नहीं, मैं महीने का तीन लाख या सवा तीन लाख, साढ़े तीन लाख रुपया कहां से दे पाऊंगा, मैं एक छोटा सा गायक हूं, अदना सा गायक हूं, अदना सा छोटे से फिल्म इंडस्ट्री में मैं एक्टिंग करता हूं, उससे मैं उतना पैसा नहीं कमा पाता हूं कि साढ़े तीन लाख रुपए की भारी भरकम राशि मैं उनको दूंगा। फिर जज साहिबा ने कहा कि ठीक है, संपत्ति तो आपकी ज्यादा है, ज्यादा इधर उधर करिएगा तो संपत्ति की जांच भी कराई जा सकती है आपकी। फिर दोनों पक्ष के वकीलों ने भी बातचीत की, कोर्ट में पूरे मामले को सुलझाने का पूरा प्रयास किया गया। फिर ज्योति सिंह का पक्ष आया कि कम से कम पांच करोड़ रुपए और कुछ और चीजें उनको चाहिए मेंटेनेंस के तौर पर। यानी मेंटेनेंस दो तरह से फैमिली कोर्ट में डिसाइड होता है, एक जो महीना दिया जाता है और दूसरा जो वन टाइम पेमेंट लेकर के और पिंड छुड़ा लिया जाता है। फिर ज्योति सिंह ने भारी भरकम राशि पांच करोड़ की मांगी, वकील का कहना है, और एक मीडिया रिपोर्ट आ रही है कि आठ करोड़ रुपए, यानी एक तरफ आ रहा है कि पांच करोड़ वन टाइम पेमेंट और एक तरफ आ रहा है कि आठ करोड़ वन टाइम पेमेंट। तो यही पांच से आठ करोड़ के बीच में उन्होंने राशि मांगी। और फिर उन्होंने आरोप भी लगाया पवन सिंह पर कि पवन सिंह भारी भरकम फीस लेते हैं, एक एक फिल्म का लाखों लाख रुपया लेते हैं, उनका जो है वो पचास की साठ लाख रुपए का आरा में घर भी बन रहा है, बहुत सारे उन्होंने जो है वो जमीन भी ले रखा है, इसलिए उनकी आमदनी बहुत ज्यादा है। और ये सभी सभी लोग जानते हैं कि वो एक सुपरस्टार हैं, तो जाहिर सी बात है कि उनकी आमदनी काफी ज्यादा अच्छी है। इस तरह से पवन सिंह और ज्योति सिंह में ये बातें हुई। एक तरफ पहले जो है तीन साढ़े तीन लाख रुपए का महीना, उसके बाद पांच से आठ करोड़ रुपया वन टाइम मेंटेनेंस। अब फैसला क्या हुआ? तो फैसला कुछ नहीं हुआ, यानी ज्योति सिंह केस लड़ेंगी। पवन सिंह उतना भारी भरकम मेंटेनेंस देने में, भरण पोषणवाद जो में जो उनको राशि तय हुई थी, जो उनके तरफ से यानी पत्नी के तरफ से डिमांड किया गया था, उस राशि को वो देने में असमर्थ हैं और उन्होंने कह दिया कि ठीक है, अगली तारीख दे दिया जाए। उनके वकील ने कहा कि your honour, अगली तारीख दे दी जाए, और ज्योति सिंह या उनके वकील ने कहा कि हम लोग इस केस को लड़ेंगे और जो 498 ए का चार्ज बन रहा है पवन सिंह पर, उसमें सजा दिलवाएंगे। अब आगे भी फैमिली कोर्ट में जब भी कोई मामला जाता है तो फैमिली कोर्ट के जो ऑनरेबल जजेज होते हैं वो चाहते हैं कि मामले को सुलझा लिया जाए। मामले का समझौता कराने पर फैमिली कोर्ट में ज्यादा जोर दिया जाता है, क्योंकि फैमिली डिस्प्यूट और सिविल डिस्प्यूट एक समान माना जाता है। यह कोई क्रिमिनल डिस्प्यूट नहीं होता है, यह कोई क्रिमिनल एक्शन या क्रिमिनल कोई ऑफेंस नहीं होता है। तो पवन सिंह पर जो क्रिमिनल एक्ट्स में, जो क्रिमिनल धाराओं में, जो आपराधिक धाराओं में उन पर मामले दर्ज भी हैं, चूंकि उसका वो शुरू होता है फैमिली डिस्प्यूट से, इसलिए उसको फैमिली कोर्ट की भांति ही ट्रीट किया जा रहा है। अब देखना यह होगा कि आगे केस ज्योति सिंह लड़ती हैं या दोनों के बीच सुलह हो जाएगा। ज्यादा उम्मीद है सुलह होने की ही, चूंकि फैमिली कोर्ट्स के ज्यादा मामले सुलह ही होते हैं। अगर सुलह नहीं हुआ तो पवन सिंह को सजा भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। Everything depends on the law and honourable जजेस सिटिंग ऑन the bench. जय हिंद, जय बिहार।